हाय एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है। और आज की वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं NTA UGC NET दिसंबर 2022 के एग्जाम्स का मोस्ट एक्सपेक्टेड कट ऑफ और पेपर कोड है आपका ज़ीरो टू ज़ीरो, सब्जेक्ट है हिंदी। तो आप सभी को बता दें कि आज की वीडियो में जो मिनिमम कट ऑफ आपके लिए लाया गया है, अगर इसके आसपास अगर आपका स्कोर जाता है तो आप लोग के चांसेस जेआरएफ के या नेट के लिए स्ट्रांग रहेंगे। लेकिन इसके आधार पे आपको कोई भी डिसीजन नहीं लेना है कि हम एग्ज़ाम नहीं क्वालिफाई कर पा रहे हैं या क्वालिफाई कर गए। हाँ, अगर इससे काफ़ी नीचे चार पाँच परसेंट नीचे आपका स्कोर जा रहा है तो आप इसके आधार पे अपना नेक्स्ट एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। और आप लोग ये मान के चलिए कि जो यहाँ पे कट ऑफ दिया गया है इसके नियर ही आपका कट ऑफ फाइनल ऑफिशियल आना चाहिए। तो अज्यूम कर रहे हैं कि इसके नियर ही आपका आएगा कट ऑफ। और आपको बता दें कि फोर पैरामीटर के बेसिस पे ये कट ऑफ तैयार किया गया है, जैसे कि आपके क्वेश्चन पेपर का डिफिकल्टी लेवल प्लस आप student feedback plus expert feedback plus आपके old exam and cut off का एनालिसिस करने के बाद ये आपका मोस्ट एक्सपेक्टेड कट ऑफ तैयार किया गया है। तो देखिए, अगर जनरल कैटेगरी की बात की जाए तो जिनका स्कोर 69 या 70 परसेंट के आसपास आ रहा है उनके चांसेस ज़्यादा रहेंगे, उनके चांसेस जेआरएफ के लिए ज़्यादा रहने वाले हैं। और जिनका स्कोर 59 या 60 के आसपास आ रहा है या 58 के आसपास आ रहा है उनका असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए चांसेस स्ट्रांग रहेंगे इस एग्जाम में। ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की बात की जाए तो 68 परसेंट या 67 परसेंट के आसपास अगर आपका स्कोर आ रहा है तो जेआरएफ के चांसेस स्ट्रांग रहेंगे। एंड 57 के आसपास स्कोर अगर आपका है तो आपके चांसेस ज़्यादा रहेंगे असिस्टेंट प्रोफेसर के। ओबीसी कैटेगरी की बात की जाए तो 68 परसेंट या 67 परसेंट या 69 परसेंट के आसपास आपका स्कोर है तो आपके चांसेस ज़्यादा रहेंगे जे आर एफ के लिए। एंड 56 परसेंट के आसपास स्कोर है, 55 परसेंट के आसपास स्कोर है तो चांसेस अच्छे रहेंगे आपके नेट के, यानी कि असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए। अगर एससी कैटेगरी की बात किया जाए तो 64 परसेंट, सिक्सटी फाइव परसेंट अगर जा रहा है तो अच्छा आपका चांसेस रहेगा, स्ट्रॉन्ग चांसेस रहेगा जेआरएफ के लिए। एंड 55, 56 परसेंट के आसपास स्कोर जा रहा है तो आपके चांसेस स्ट्रॉन्ग रहेंगे नेट के लिए। एसटी की बात की जाए तो 63 परसेंट से ऊपर देखा जाए या 60 प्लस अगर आपका स्कोर जा रहा है तो चांसेस स्ट्रॉन्ग रहेंगे जेआरएफ के लिए। एंड 54 परसेंट या 53 परसेंट से ऊपर की स्कोर अगर आपके आ रहे हैं तो स्ट्रॉन्ग रहेंगे असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए, यानी कि नेट के लिए आपका इस एग्जाम में चांसेस। पीडब्ल्यूडी का कहा जाए तो बहुत सारे सब कैटेगरी हैं, तो एवरेज लिया जाए तो 55, 56 परसेंट के आसपास अगर आपका स्कोर जा रहा है तो चांसेस ज़्यादा रहेंगे, टफ अच्छे चांसेस रहेंगे जेआरएफ का या नेट के लिए। एंड अगर 50 प्लस आपका स्कोर जा रहा है तो आपके चांसेस स्ट्रांग रहेंगे असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए, यानी नेट के लिए। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही, और आप सभी के लिए एक चीज़ कहना चाहते हैं कि अगर आप लोग अगली परीक्षाओं में पास होना चाहते हैं, क्वालिफाई होना चाहते हैं, तो आप लोग अपना प्रिपरेशन रोकिएगा मत। अगर इससे परसेंटेज डाउन हो रहा है या ऊपर हो रहा है, कुछ भी हो, आप लोग अपनी तैयारी जारी रखिएगा और बेस्ट ऑफ लक फॉर आपके official cut off and result के लिए। ओके, तो thanks for watching educational channel और आपका दिन बहुत बहुत शुभ हो।